हेलो एवरीवन, आज हम सेवन्थ क्लास की उड़ान वर्कबुक में वर्कशीट सेवन्थ को सॉल्व करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आगे से जो मैं और वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और मेरी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो देखिए, शुरुआत करते हैं वर्कशीट सेवन। यहाँ ग्रामर में कंजंक्शंस यहाँ दे रखे हैं, हम कंजंक्शंस समझेंगे। तो सबसे पहले कंजंक्शन पता होना चाहिए कि आपको होते क्या हैं। कंजंक्शंस जो हैं वो वर्ड होते हैं जो किसी भी दो सेंटेंसेस को आपस में जोड़ने का काम करते हैं। किसी भी दो शब्दों को या किसी दो वाक्यों को जो जोड़ते हैं उन्हें कंजंक्शंस कह, कहा कहते हैं। अब यहाँ पर जैसे इसे दिया है join the following sentences into one using conjunctions. एक कंजंक्शंस का यूज़ करके नीचे दिए गए सेंटेंसेस को जोड़ें। तो यहाँ देखो दो सेंटेंस दे रखे हैं, we worked hard and we won the match. अब इन दोनों को हम जोड़ेंगे, सिर्फ एक वर्ड यूज़ करेंगे हम और ये दोनों वाक्य एक बन जाएगा, यानी दो सेंटेंस दे रखे हैं उसका एक सेंटेंस बन जाएगा। तो देखो किस तरह से बनेगा ये। यहाँ आएगा वी वॉन द मैच लिखेंगे हम। सबसे पहले हम लिखेंगे we won the match because, because से जोड़ेंगे हम ये, because होता है क्योंकि, because. We won the match because we worked hard, worked hard और यहाँ फुल स्टॉप लगा देंगे। ये दो सेंटेंस थे कि हमने कठिन परिश्रम किया, हम मैच जीते। हमने एक ही बना दिया, हमने मैच जीता क्योंकि हमने कठिन परिश्रम किया। अब आगे इसी तरह से यहाँ पर देखिए नेक्स्ट जो है यहाँ दिया है next sentence, she went to work, she didn't want to go. वह काम पर के लिए गई, वह जाना नहीं चाहती थी। तो इसको हम लिखेंगे she went to work but she did not want to go और फिर फुल स्टॉप लगा देंगे। इसका मतलब बन गया, वह काम पर जाना नहीं चाहती थी वह काम पर गई, लेकिन वह काम पर जाना नहीं चाहती थी। यहाँ बट कंजंक्शन जो है हमने यूज़ किया है। अब इसी तरह से आगे है take your notebook from Naresh take your pencils from Naresh. यानी कि अप, नरेश से अपनी नोटबुक लें, नरेश से अपनी पेंसिल लें। तो ये जो सेंटेंस हैं, देखिए कैसे बनाएँगे। सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे टेक your notebook और साथ ही पेंसिल भी है ना तो इसको हम एंड कंजंक्शन से जोड़ देंगे। एंड पेंसिल्स फ्रॉम नरेश। अब ये इस तरह से बन जाएगा कि नरेश से अपनी नोटबुक और पेंसिल लें। अब इसी तरह यहाँ पर आगे देखिए, नेक्स्ट सेंटेंस है cheating is a bad habit, I can not avoid it. Cheating एक बुरी आदत है, मैं इसे अवॉइड नहीं कर सकता। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? हम इसे लिखेंगे चीटिंग, पहला वाला जो सेंटेंस है वो हम सेम लिखेंगे, cheating is a bad habit, ये हमने सेम लिख दिया। अब यहाँ कंजंक्शन यूज़ करेंगे which I can not avoid it और फुल स्टॉप लगा देंगे। यानी चीटिंग एक बैड हैबिट है जिसे मैं अवॉइड नहीं कर सकता, यहाँ विच कंजंक्शंस का यूज़ किया गया है। अब इसी तरह आगे है he will not use the money, वह पैसे यूज़ नहीं कर, करेगा। He will not donate it, वह इसे डोनेट नहीं करेगा यानी दान नहीं देगा। तो हम इसे जो है एक सेंटेंस में ही बना सकते हैं, ही विल, यहाँ हम नाइदर नॉर से जोड़ देंगे इसको, he will neither, neither का मतलब होता है न तो, नाइदर यूज द मनी, यहाँ लिखेंगे नॉर, अब यहाँ नॉर लिखेंगे, नॉर will donate it, ठीक है, नॉर, नॉर डोनेट it ऐसे लिख देंगे, नॉर डोनेट इट. वह ना तो पेंसिल यूज़ करेगा न इसे डोनेट करेगा, ना ही दान, पैसे जो है वह न पैसे जो है यूज़ करेगा और न ही इसे दान करेगा। तो इस तरह से बन जाएगा। अब आगे यहाँ पर देखिए दिया है ग्रामर में जम्बल्ड सेंटेंसेस दिए हैं। Rearrange the following words to form correct sentences. सही जो सेंटेंसेस हैं नीचे दिए गए हैं जो सेंटेंसेस, उन्हें रीअरेंज करना है सही करेक्ट सेंटेंसेस फॉर्म में आपको। यहाँ देखिए a student, chair, sat, the, in, यानी ये जम्बल्ड सेंटेंसेस हैं, उल्टे पुल्टे दे रखे हैं और आपको ये बिल्कुल सही वे में लिखने हैं कि किस तरह से लिखेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे a student sat in the chair, ये ऐसे सीधा सही बैठेगा और यहाँ फुल स्टॉप लगा देंगे। A student sat in the chair. अब इसी तरह से यहाँ नेक्स्ट दिया है lamp on turned the mom my, तो इसको हम करेंगे माई, लिखेंगे हम my mom turned, my mom turned on the lamp और फिर फुल स्टॉप लगा देंगे। अब आगे इसी तरह यहाँ पर देखिए एक बार नेक्स्ट जो है यहाँ पर दिया है the make a the students lot noise in class of, ये जंबल सेंटेंस दे रखा है, उल्टे पुल्टे दे रखे हैं, इन्हें हमें करेक्ट जो है सही सेंटेंस लिखना है, इनका मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है जिसका एक अर्थ निकले। तो हम यहाँ पर इसमें लिखेंगे, देखिए द स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम द स्टूडेंट्स लिखेंगे, the students make a lot of noise, student make a lot of noise in the class, और लास्ट में फुल स्टॉप आ जाएगा, यानी विद्यार्थी क्लास में बहुत ज़्यादा शोर करते हैं, ये ऐसे बनेगा। अब आगे यहाँ पर देखो नेक्स्ट में दिया है इसने, नेक्स्ट सेंटेंस जो है crop is the major in the major is Punjab wheat, तो इसको हम लिखेंगे सेंटेंस को कि व्हीट, व्हीट गेहूँ होता है, wheat is the major, major का मतलब होता है मुख्य, मेजर क्रॉप, क्रॉप होता है फसल, मुख्य फसल है इन और पंजाब, पंजाब का पी बड़ा लिखेंगे, पंजाब और फिर full stop. Wheat is the major crop in Punjab, कि व्हीट जो है वो पंजाब की मुख्य फसल है, इस तरह से करेंगे। अगर आगे यहाँ वर्कशीट एट दे रखी है और ये एट्थ वर्कशीट जो है हम नेक्स्ट वीडियो में ही समझ पाएंगे। तो हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।